Roorkee के झबरेड़ा में समाज सेवी Adil Faridi divine light charitable foundation के जरिए जरूरतमंद लोगों की मदद करने को तैयार रहते हैं। इसी कड़ी में उन्होंने झबरेड़ा में हिन्दू मुस्लिम एकता का पैगाम देते हुए गरीब असहाय युवती की शादी के लिए दहेज का इंतजाम किया है। बता दें कि युवती के पास शादी के खर्च और दहेज देने के रुपए नहीं थे, जिसको देखते हुए समाज सेवी आदिल फरीदी ने उनकी मदद की, जिसको लेकर आसपास के लोगों ने उनके इस कार्य की सराहना की है।
मैं इस माध्यम से, ये मेरी चौथी शादी है झबरेड़ा के कश्यप समाज से, और मेरा जो है कश्यप समाज हो या कोई सर्व समाज कोई भी हो, जो इसका मुस्तहिक है, जिसका भी हमें पता चलता है, हम उसकी शादी कराने में पूरा सक्षम है। और जो है हिंदुस्तान एक गुलदस्ता की तरह है, कहीं गुलाब है कहीं गेंदा है, इसी तरीके से कहीं हिंदू है कहीं मुसलमान है, जब जाके गुलदस्ते की तरह गुलाब बना है। और आज मैं आपके माध्यम से ये बताना चाह रहा हूँ कि हमारा डिवाइन लाइट चैरिटेबल फाउंडेशन ने चौथी शादी करा रहा है। ये हिंदू में कश्यप समाज से है और मैं मुस्लिम समाज से हूँ, तो मैं नफ़रत को दूर करके और भाईचारे को गले लगा के और, और लोगों को भी मैं ये संदेश देना चाहता हूँ आपके माध्यम से कि भाईचारा और करीबी इसी तरीके से भाईचारे को बढ़ाते रहे।
ये उन लोगों के लिए सबक है जो हिंदू मुस्लिम की बात करते हैं, नफ़रत बांटते हैं। आदिल फरीदी ने एक गरीब की बेटी के लिए जो सहयोग किया है दान के रूप में, मैं इनका हृदय से आभार व्यक्त करता हूँ और अन्य लोगों को भी इससे सबक लेने की आवश्यकता है। और इसका सबसे बड़ा जो श्रेय है, यह हमारी बेटी है एक नीतू, इसने मुझे फ़ोन किया कि ऐसे ऐसे गरीब की बेटी है और उनकी कोई मदद अगर कर दे कोई तो आप इसमें सहयोग कराओ। फिर मैंने इन्हें बताया कि आदिल फरीदी हैं, हमारे एक समाज सेवी हैं बेचारे, उन-, इन्होंने पहले भी क-, कई शादियां कराई हैं और मैंने अखबार के माध्यम से भी उन्हें प्रकाशित किया है।
तो वहीं चमोली में अलकनंदा नदी के किनारे में फंसी एक गाय को तीन घंटे की मशक्कत के बाद रेस्क्यू कर पुलिस, एसडीआरएफ, नगर पंचायत और स्थानीय लोगों की मदद से बाहर निकाला गया। बता दें कि रेस्क्यू ऑपरेशन में प्रशासन, एसडीआरएफ सहित स्थानीय युवाओं की तरफ से ये पूरा रेस्क्यू ऑपरेशन चलाया गया। तस्वीरें आप देख सकते हैं, चमोली की तस्वीरें हैं जहां रेस्क्यू ऑपरेशन कर गाय को बाहर निकाला गया, रेस्क्यू किया गया है। ये रेस्क्यू ऑपरेशन सफल रहा है।
वहीं कर्नाटक में हिजाब को लेकर विवाद धीरे धीरे देश भर में चर्चा का विषय बनने लगा है। कई लोग इसे राजनीतिक मुद्दा बना रहे हैं, जबकि हिजाब विवाद का मुद्दा कर्नाटक कोर्ट में चल रहा है। Uttarakhand में भी बीजेपी विधायक ने विवादित बयानबाजी कर हिजाब मामले को तूल दे दिया है। बीजेपी विधायक की बयानबाजी के बाद मुस्लिम उलेमाओं ने इसे केवल राजनीतिक साजिश बताया है। मुस्लिम उलेमाओं ने इसे गंदी राजनीति बताया है। उन्होंने कहा कि देश में सभी धर्मों को आज़ादी है। इस्लाम में घर से बाहर निकलते वक्त मुस्लिम बच्ची और महिलाओं के लिए पर्दा करना लाजमी है। अन्य धर्म के लोग भी अपने मजहब के मुताबिक हिजाब पहनते हैं।
इसके बारे में तो ये है कि देखिए, इस्लाम के अंदर क्या गैर मुस्लिम धर्म के अंदर भी पर्दा करना सही है और चूँकि कुरान में भी है और ख़ास तौर से हमारे इस्लाम धर्म के अंदर हिजाब करना ज़रूरी है पर्दा। और इसी तरह जो है हमारा संविधान हिंदुस्तान का ये भी हमें इजाज़त देता है कि अपने हर एक मज़हब वाले को अपने मज़हब के मुताबिक ज़िंदगी गुजारने का हक़ है। और ये हमारा शरई सकाफ़ती सब तमाम हुकूक हमारा ये एक फ़र्ज़ है कि हम इसको पर्दा करें। ये जो कर्नाटक में चल रहा है ये तो एक राज राजनीतिक मुद्दा है, ये कुछ नहीं है, सिर्फ एक राजनीतिक और सियासी मुद्दा है, इससे बचना चाहिए।
पहली बात तो यह है कि जैसे कि मौलाना ने कहा कि कुरान में भी हिजाब के बारे में मुताल्लिक़ मुतअद्दिद जगह इसका ज़िक्र आया है और ये हिजाब जो है सिर्फ़ औरतों के लिए नहीं है, बल्कि मर्दों को भी पर्दे का हुक्म दिया गया है कि वो भी अपनी नज़रें क्या रखें, नीचे रखें। दूसरी चीज़ ये है कि जो हिजाब है, पर्दा है, ये हया से ताल्लुक़ रखने वाली चीज़ है कि जिस आदमी के अंदर जितनी हया है वो उतना ही ज़्यादा क्या करता है, पर्दा करता है और ये इस्लाम का हुक्म है। और कानून ने भी इसकी क्या दी है मुसलमानों को और सभी धर्म वालों को इजाज़त दी है कि वो जैसे रहना चाहे अपने मज़हब के मुताबिक रहें। दूसरी चीज़ ये है, तीसरी चीज़ कि कोई मज़हब भी ऐसा नहीं कि जिसके अंदर पर्दा ना हो।